ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL में। आज के इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं सरकारी नौकरी और ग्रहों के बीच में संबंध क्या है, यानी कि अगर आप सरकारी नौकरी चाहते हैं तो कौन से ग्रह को बेहतर करना होता है और क्या उपाय है, कैसे कर सकते हैं, ये पूर्णतः समझेंगे। सरकारी नौकरी पाने का प्रयास सभी लोग करते हैं, लेकिन सरकारी नौकरी किसी किसी को भाग्यवश ही मिल पाता है, ये भी सच्चाई है। आज की डेट में भाग्य यदि प्रबल हो तो सरकारी नौकरी मिलना आसान हो जाता है। इसी विषय पर आज हम सभी बात कर रहे हैं। सबसे पहले जानते हैं सरकारी नौकरी किन ग्रहों के कारण मिलता है। सरकारी नौकरी दिलाने या फिर प्राइवेट नौकरी दिलवाने में शनि की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि शनि को नौकरी का कारक माना जाता है। इसीलिए पत्रिका में शनि का मजबूत होना बहुत जरूरी है। janm kundali में यदि शनि मजबूत स्थिति में हो, janm kundali में सूर्य दशम भाव में या एकादश भाव में मजबूत स्थिति में हो तो सरकारी नौकरी मिलने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहते हैं। पत्रिका में पंच महापुरुष योग में से कोई एक योग विद्यमान है तो भी सरकारी नौकरी आसानी से मिल जाती है। किन गलत आदतों के कारण सरकारी नौकरी नहीं मिलती है ये भी समझ लीजिए, फिर उपाय भी समझेंगे। सरकारी नौकरी के लिए बहुत मेहनत की आवश्यकता होती है। पिता का निरादर करने से सरकारी नौकरी नहीं मिलती है। घर की पूर्व दिशा साफ न होने के कारण भी सरकारी नौकरी में बाधा आती है। प्रातःकाल जल्दी नहीं उठने के कारण सूर्य की कृपा नहीं मिलती है, इसीलिए जो लोग सुबह जल्दी नहीं उठते हैं उनको भी दिक्कत होती है। और अपने रिश्तेदारों से संबंध ठीक न होने के कारण नौकरी में बाधा आती है, क्योंकि सभी रिश्तों का संबंध किसी न किसी ग्रह से होता है। कौन-कौन से ग्रह सरकारी नौकरी में बाधा डालते हैं ये भी समझ लीजिए। जब कुंडली में सूर्य राहु या चंद्र केतु का ग्रह योग हो तब दिक्कत आती है। जब बृहस्पति की स्थिति मजबूत अवस्था में हो तब दिक्कत आती है। दशम भाव, छठा भाव, एकादश भाव का स्वामी अच्छी हालत में ना हो तब दिक्कत आती है। और नौकरी का कारक ग्रह शनि पीड़ित हो तो भी दिक्कत आती है। सरकारी नौकरी पाने के लिए क्या उपाय करें तो उगते सूर्य नारायण को जल दें सुबह सुबह और नमस्ते करें। नारंगी और लाल रंग का प्रयोग किया करें। तांबे के बर्तन, गुड़ और लाल वस्त्र का दान कर दें। अपने माता पिता के चरण स्पर्श रोज करें। भोजन पत्र पर गायत्री मंत्र लाल चंदन से लिखकर अपने पर्स में रखें। लाल चंदन की माला से गायत्री मंत्र का सूर्य के समक्ष जाप करें। कुंडली दिखा करके माणिक्य या शुद्ध नीलम को धारण करें। अब इसमें बहुत से लोग कहेंगे अगर इससे कुछ होना होता तो सब लोगों को नौकरी मिल जाती। बिल्कुल, इससे कुछ होना होता तो, तो यानी कि आप मेहनत करते हैं और आपको सिर्फ कुछ समय लगता है इसको करने में। यही करेंगे तो बहुत से लोग कहते हैं कि कब नौकरी मिलेगी। नहीं, पढ़ाई आपको करना होगा। कर्म का कोई दूसरा विकल्प नहीं है। कर्म प्रधान विश्व रच रखा। लेकिन बहुत से लोगों को कार्य करने के बाद भी सफलता नहीं मिलती है उनके लिए ये कारण होता है। तो अगर आप लगातार प्रयास कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट मेहनत कर रहे हैं और ग्रह आपका साथ नहीं दे रहे हैं, इस वजह से दिक्कत आ रही है, तो ये उपाय आपको करने में एक दिन में पाँच मिनट भी नहीं लगना है। बाकी टाइम आपको स्टडी में ही लगाना होगा। अगर आप सोचेंगे कि सिर्फ ये कर लेंगे और जॉब मिल जाएगा तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन ये करने के साथ साथ आप मेहनत करते हैं तो मन भी लगेगा और आपको सफलता भी मिलेगी। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लाते रहते हैं, तो नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।